नमस्कार दोस्तों, TradeClue के इंडेक्स एनालिसिस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए देखते हैं और प्लान करते हैं nifty banknifty में कल कौन से लोकेशंस पे ट्रेड लिए जा सकते हैं। तो यहाँ पर nifty फिफ्टी का हमने डेली टाइम फ्रेम का चार्ट लगा लिया है। डेली टाइम फ्रेम चार्ट पे एक चीज याद रखिए, प्रीवियस support में आके nifty ने यहाँ बाउंस लिया है, इसका मतलब लॉन्ग है ये नहीं है पोजिशनली। आइडियली जब जब ये प्रीवियस support, हम इसे क्यों कह रहे हैं क्योंकि प्रीवियसली यहीं पर कंसोलिडेशन था और इधर से ही कंसोलिडेशन देके ब्रेकआउट हुआ है। ब्रेकआउट के बाद फिर से जब वो फर्स्ट टाइम के लिए कभी भी उस लेवल के पास आएगा वो उसको हमेशा से रिस्पेक्ट करेगा। तो ये चीज आपको एक basic price action rule as a trader आपको पता होनी चाहिए। तो कभी भी फर्स्ट बाउंस आपके लिए सेल के लिए नहीं होता, वहां पर एक आइडियल एक छोटा मोटा बाउंस आता है, फिर वो बाउंस के बाद हम प्राइस एक्शन देखना स्टार्ट करते हैं कि क्या वहां से रिवर्सल के चांसेस है या वहां से फिर से एक वी शेप रिकवरी होने वाली है या फिर से डाउन साइड के लिए एक नया रास्ता खुल चुका है। तो यहाँ पर चलिए 15 मिनट्स टाइम फ्रेम का चार्ट लगा लेते हैं। 15 मिनट्स टाइम फ्रेम पे देखते हैं कि क्या support resistance है। एक चीज याद रखिए कि ये बेरिश कैंडल नहीं है, ये डोजी कैंडल है और इसके बाद ये जो कैंडल आई है ये इसके अंदर ही रुकी हुई है। तो इसका मतलब हम एक ये भी कह सकते हैं कि प्राइस ने होल्ड किया है अपने आप को 19,500 के ऊपर, लेकिन कल हमें ये पता चलेगा कि कल सही में क्या वाकई ये रिवर्सल है प्राइस में या क्या वाकई में ये सिर्फ ट्रैप बना रहे हैं, बुल, बुल ट्रैप बना रहे हैं। तो यहाँ पर एक support हमें resistance दिख रहा है 19,550, बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है। ये क्लियर होता है तो ही आने वाले समय में हमें वापस 19,600, 700, 800 के लेवल्स देखने मिलेंगे। डाउन साइड में support की बात करें तो ये 19,450 का लेवल है। तो यहाँ पर और एक इंटरेस्टिंग चीज हमें डिस्कस करना रह गई। तो चलिए डेली टाइम फ्रेम पे चलते हैं। डेली टाइम फ्रेम पे चल के हमने कैंडल के कलर्स तो देख लिए, यहाँ रेड कलर है मतलब कि एक बेरिश कैंडल है, यहाँ ग्रीन कलर की कैंडल है, इसका मतलब एक बुलिश कैंडल है। लेकिन क्या आपको पता है, आपको ओपन इंटरेस्ट से भी यह पता चल सकता है कि इस कैंडल के अंदर क्या हुआ है। तो इसके लिए एक स्पेशल फीचर है TradeClue पे जिसका नाम है एफओआई। तो एफओआई पे जैसे ही आप क्लिक करोगे आपके लिए एक नया पेज ओपन हो जाएगा। नया पेज जैसे ही ओपन होता है ऑप्शंस डैशबोर्ड, यहाँ पर आपको क्लियरली एक डॉटेड लाइन दिखेगी जिसमें प्लॉट किया गया है जो आपको बता रहा है कि उस कैंडल में फ्यूचर्स ओपन इंटरेस्ट क्या है। सो, अगर हम nifty की कैंडल डेली टाइम फ्रेम की कैंडल कंफर्म करें, यहाँ पर देखें तो ये रेड कैंडल थी, ये लगभग 3 तारीख की थी, और ये जो ग्रीन कैंडल थी ये 4 तारीख की थी। तो ये देखिए 3 तारीख की कैंडल में जैसे कि आप कलर यहाँ देख सकते हो, यहाँ पर कलर कोडिंग हमने कर रखी है। सो तीन कलर के कैंडल, तीन तारीख के कैंडल में आप देख पा रहे हो कि वहां पर शॉर्ट बिल्टअप है, शॉर्ट पोजीशंस बनी हुई है। तो यहाँ पर एक चीज याद रखिए, यहाँ शॉर्ट पोजीशंस बनी हुई है। और सेम वेज इसके नेक्स्ट वाली कैंडल में क्या हुआ है, वहां पर जो हुआ है वो बेसिकली लॉन्ग पोजीशंस बनी हुई है। तो इसका मतलब बायर और सेलर के बीच में फाइट अभी भी चल रही है। हमें ये ऑब्जर्व करना होगा कि या जिस दिन शॉर्ट कवरिंग आ जाए, मतलब कि सेलर्स ट्रैप हो चुके हैं, या तो यहाँ से अगर प्राइस नीचे आ जाती है तो लॉन्ग अनवाइंडिंग आएगी। तो ये आपको every day end of the day basis पे आपको ये पता चलेगा। और आइडियली पोजिशनली अगर लॉन्ग शॉर्ट जाना है, जैसे मान के चलते पोजिशनली हमें यहाँ से लग रहा है फिर से nifty उन्नीस हजार नौ सौ पांच उन्नीस हजार नौ सौ बीस हजार लेके लेवल्स को जाएगा तो फिर डेली टाइम फ्रेम पे हम के हमें आके फिर से प्रीवियस support पे हमें यहाँ तो एक तो पैटर्न देखना है, डबल बॉटम देख सकते हो, ट्रिपल बॉटम देख सकते हो, बुलिश कैंडल देख सकते हो, बुलिश चार्ट पैटर्न्स देख सकते हो, और उसके साथ आपको बैक टू बैक या टू डेज में लॉन्ग बिल्टअप होना चाहिए। सिमिलरली अगर मार्केट ऊपर चला जाता है एक resistance के पास और आपको यहाँ पर कोई भी एक डबल टॉप, ट्रिपल टॉप, कोई भी आपको बेरिश पैटर्न मिलता है और बैक टू बैक अगर एफओआई वाले फीचर में शॉर्ट बिल्टअप दिख जाता है तो डेफिनेटली वहां पर पोजिशनली भी शॉर्ट हम कर सकते हैं। तो हम ये एंड ऑफ द डे में चेक करते रहेंगे कि यहाँ पर अगर ये डबल बॉटम बनाता है और बैक टू बैक अगर दो कैंडल्स में लॉन्ग बिल्टअप आता है, डेफिनेटली वहां पर एक लॉन्ग पोजीशन फिर से बनाई जा सकती है और हमारा फिर से नया टारगेट होगा वो है ऑल टाइम हाई के आसपास। तो चलिए 15 मिनट्स टाइम फ्रेम पे चल के देखते हैं 15 मिनट्स टाइम फ्रेम पे कहाँ support resistance है। तो यस डेफिनेटली 19,550 ये निकलना चाहिए मंडे को, मंडे नहीं तो ट्यूसडे को अगर निकलता है डेफिनेटली अपसाइड अच्छा खासा मोमेंटम देखने मिल सकता है। टेक्निकल एंड ऑप्शंस लेवल लगा के देखते हैं तो technical level exact daily resistance उसी लेवल के पास है और यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हो मैक्स पेन का भी लेवल है। तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्या है कि मार्केट की ओपनिंग कहाँ होती है और हम थोड़ा सा बायर सेलर के नजरिए से प्राइस एक्शन को देखने, प्राइस एक्शन को पढ़ने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हो फर्स्ट टाइम यहाँ पर सेलिंग आई, रेड बॉक्स आया, सेलिंग आई और सेलर्स प्राइस को बहुत नीचे तक लेके गए, लगभग 19,500 से 19,300 के आसपास क्लोजिंग दी, मतलब 200 पॉइंट वहां पर टूट गया मार्केट। अब नेक्स्ट डे क्या होता है, मार्केट फिर से गैप अप ओपन होता है और फिर फर्स्ट आवर में फिर से सेलिंग आती है, लेकिन फिर भी मार्केट अपने आप को होल्ड कर रहा है। मतलब ये क्या कह रहा है हमें, प्राइस एक्शन क्या कह रही है कि सेलर चाहे कितने भी तादाद में आ रहे हैं, प्राइस पहले टाइम वो नीचे लेके गए, सेकेंड टाइम फिर से आए, लेकिन क्या प्राइस वो नीचे लेके गए, नहीं, नहीं लेके जा पाए। तो डेफिनेटली प्राइस एक्शन हमें ये हिंट कर रही है कि अपसाइड है, लेकिन ये, ये सिर्फ हमारी थियोरी है, ये हम एनालिसिस कर रहे हैं। कल मार्केट कैसे खुलेगा, कहाँ खुलेगा और कैसे बिहेव करेगा वो हमें obviously live market analysis video के जरिए हम प्रीमियम ग्रुप में पोस्ट करेंगे, तो उसके लिए आप वेट कीजिए। तो यहाँ पर सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या है कि अब यहाँ पर अपसाइड का लेवल आपको पता चल गया है। मार्केट अगर फ्लैट ओपन होता है इसी लेवल के पास और फर्स्ट टेन फिफ्टीन मिनट में इस लेवल को ब्रेक कर देता है 19,550 को, इस कैंडल का लो आप एसएल रख सकते हो। फर्स्ट टारगेट आपका इमीडिएट ग्रीन बॉक्स होगा 19,640 से 650, यहाँ होल्ड कर देता है बाजार तो 19,700 आपके लिए सेकंड टारगेट इमीडिएट होगा। इसका उल्टा भी हो सकता है कि मार्केट यहीं पर आपको फेक ब्रेकआउट दे दे फर्स्ट कैंडल में, अगर आपको फेक ब्रेकआउट देता है इमीडिएट उस कैंडल का हाई आपको एसएल लगा के से, या कैंडल का हाई स्टॉप लॉस लगा के इमीडिएटली सेल कर सकते हो, क्योंकि ये फेक ब्रेकआउट होगा। जितने भी हमारे जैसे एनालिसिस करके लोग बैठे हैं वो अंडर द यही इंप्रेशन होंगे, अब ब्रेकआउट होगा कल ब्रेकआउट होगा, नहीं, वहां पर फेक ब्रेकआउट सुबह सुबह भी मिल सकता है हमें, हो सकता है सुबह के 15 से 20 मिनट के trading में इमीडिएट प्राइस अपने प्रीवियस डे लो के पास, फ्राइडे के लो के पास आएगी और यहाँ फिर से अगर साइडवेज निकल जाती है तो फिर से हमें डाउन साइड की रैली देखने मिल सकती है। अब ये तो हो गई फ्लैट, फ्लैट ओपनिंग। अगर फ्लैट ओपन होता है तो गैप अप ओपन होने पे या गैप डाउन ओपन होने पे हमें क्या करना है, तो गैप अप ओपन होने पे हमें वेट एंड वॉच करना होगा, क्योंकि देखिए मार्केट एक नो trading जोन में खुल जाएगा, क्योंकि trading हमें या तो इस लेवल के पास करनी है तो इस लेवल के पास, तो एक्सट्रीम गैप अप का ही खुलता है, फिर इस लेवल के पास आता है, support लेता है और फिर ऊपर निकलता है। तो यहाँ पर हम इंटरेस्टेड है ट्रेड करने के लिए नहीं। गैप डाउन ओपन होता है तो हम वेट एंड वॉच करेंगे इस जोन के पास, क्योंकि ये भी जोन एक प्रीवियस रिवर्सल जोन है, आपको पता ही है। और 19320 से लेकर 19350 ये एक इंपॉर्टेंट TradeClue का लेवल है, तो हो सकता है यहाँ पर एक और राउंड ऑफ बाइंग आ जाए, क्योंकि होता है अक्सर वीक हैंड्स को बाहर निकालने के लिए जानबूझ के मार्केट को वो gap up gap down open करते हैं, जिससे कि लोग डर जाए और पोजिशनल प्लेयर्स एग्जिट कर दे, उनके स्टॉप लॉस हिट कर दे, और फिर वहाँ से एक वन वे रैली हमें देखने मिलेगी जो हमें फिर से लेके आएगी 19,500 या 550 के आसपास। banknifty देख लेते हैं, banknifty क्या कर रहा है। तो banknifty का चार्ट हमने डेली टाइम फ्रेम का लगा लिया। ये देखिए same similarly previous support, previous जो resistance था वहीं पर मार्केट आके क्या कर रहा है, फिर से support ले रहा है। हमेशा याद रखिए डेली टाइम फ्रेम्स के आपके जो ये है लेवल्स है, हमेशा आपके लेवल्स, आपके अगर TradeClue के लेवल्स के साथ वो मैच हो रहे हैं तो डेफिनेटली वो आपके हाई प्रोबेबिलिटी जोन है ट्रेड लेने के लिए। चाहे अब यहाँ से फॉल आया नीचे चला गया, लेकिन ये डेफिनेटली डाउन साइड में आपको बाइंग का भी एक मौका जरूर देगा। तो ये चीज याद रखनी है आपको। ये इसके लिए भी nifty बैंक के लिए हम एक बार एफओआई डेटा देख लेते हैं। तो यहाँ पर nifty बैंक सिलेक्ट करते हैं हम। तो बेसिकली यहाँ पर अगर आप जाओगे तो nifty बैंक को सिलेक्ट करना होगा। nifty बैंक को सिलेक्ट करने के बाद हमें डेली टाइम फ्रेम के कैंडल्स को देखना होगा और उसको कंपेयर करना होगा एफओआई से। तो अगर आप देखोगे तो सबसे तीन अगस्त की जो कैंडल है बेसिकली वहाँ पर लॉन्ग अनवाइंडिंग हुई है। लॉन्ग अनवाइंडिंग यानी क्या, जिस किसी ने भी लॉन्ग पोजीशंस बनाए होंगे डेफिनेटली उन्होंने अपनी पोजीशन स्क्वायर ऑफ की है। और उसके बाद अगर चार अगस्त को आप देखोगे तो शॉर्ट कवरिंग पोजीशन बनी है। शॉर्ट कवरिंग यानी जिस जिसने यहाँ पर शॉर्ट किए होंगे, शॉर्ट पोजीशन यहाँ बिल्ड की होगी, यहाँ बिल्ड की होगी, यहाँ बिल्ड की होगी, यहाँ बिल्ड की होगी, उन्होंने कवर की है। तो अभी भी ये क्लियर सिग्नल डेटा के हिसाब से नहीं है कि अभी भी हमें लॉन्ग जाना है। लॉन्ग जब जाना है तब क्या करना होगा, प्रीवियस support पे वेट कीजिए, आपको पैटर्न देखने दीजिए। बैक टू बैक अगर दो कैंडल्स आती है, अच्छी खासी बुलिश कैंडल्स आती है तो भी ठीक है, ठीक ठाक बुलिश कैंडल्स आती है तो भी ठीक है, लेकिन उसके साथ डेटा को भी आपका साथ देना होगा। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर देखिए short covering, short covering back to back आई थी। Short covering back to back आ रही है, इसका मतलब क्या है कि सेलर सिस्टम से एग्जिट कर रहे हैं। अगर आप ये तेरह और चौदह तारीख को देखोगे, तेरह और चौदह तारीख को लगभग यहाँ पर था, तेरह और चौदह तारीख ये back to back short covering आई थी। इसका मतलब हुआ क्या, जिस जिसने यहाँ पर शॉर्ट पोजीशंस बनाई अपनी, उनको अब ये पता चल गया अब मार्केट इसके नीचे नहीं जा रहा। और उसके बाद एक फैंटेस्टिक थाउजेंड पॉइंट्स की रैली हमें लगभग तीन से चार trading सेशंस में देखने मिल गई। तो ऐसे ओपन इंटरेस्ट को डिकोड किया जाता है। या तो आप बैक टू बैक दो चीजें देखिए, प्रीवियस support पे अगर आ रहा है तो डेफिनेटली लॉन्ग बिल्टअप हो रहा है, आपको वहाँ पर एक पोजिशनल अच्छा खासा लॉन्ग ट्रेड मिल सकता है। फिफ्टीन मिनट्स टाइम फ्रेम पे चल के देखते हैं कि फिफ्टीन मिनट्स टाइम फ्रेम पे क्या बता रहा है banknifty. तो banknifty के लिए एक चीज याद रखिए, इंपॉर्टेंट लेवल है फोर्टी फाइव थाउजेंड फिफ्टी। इस लेवल के ऊपर जब तक निकलेगा नहीं फोर्टी फाइव थाउजेंड फिफ्टी से forty five thousand one hundred, definitely upside तो आपके लिए बंद है। यस, यहाँ पर पैटर्न भी बनते हुए दिख रहा है, तो ये एक पैटर्न है जिसे हम क्या कहते हैं आपको कमेंट बॉक्स में लिख के हमें बताना होगा।
तो ये पैटर्न हमने जरूर ड्रॉ कर दिया, लेकिन कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताइए इस पैटर्न का नाम क्या है। तो यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज है कि यहाँ पर देखिए resistance ले रहा है, resistance ले रहा है। अब यहाँ पर भी एक कॉमन पैटर्न दिख रहा है कि सेलर्स यहाँ जरूर आए थे, यहाँ से मार्केट वो नीचे लेके आने में कामयाब जरूर हुए, लेकिन नेक्स्ट डे फिर से सेलर अब मार्केट उतना नीचे नहीं लेके आ पा रहे। तो इसका मतलब प्रीवियस लो डिफेंड किए जा रहे हैं बायर। तो अब वेट एंड वॉच करना होगा हमें बेसिकली कि कौन से लेवल पे यहाँ पर बाइंग या सेलिंग करनी है। तो ये एक इंपॉर्टेंट लेवल है। TradeClue के टेक्निकल एंड ऑप्शंस लेवल लगा के देखते हैं। हमें डेटा से तो ये पता चल गया यस अभी भी कोई कॉन्फिडेंस नहीं है बाइंग साइड में, क्योंकि अगर होता तो डेफिनेटली या तो हमें दो back to back short covering अगर होती तो डेफिनेटली हम कॉन्फिडेंटली लॉन्ग कर सकते थे मंडे को। लेकिन यहाँ एक दिन शॉर्ट कवरिंग हुई और एक दिन लॉन्ग अनवाइंडिंग हुई, इसका मतलब एक दिन लॉन्ग जिन्होंने पोजीशन बनाई थी उन्होंने अपनी पोजीशन काटी है, एक दिन जिन्होंने शॉर्ट पोजीशन बनाई थी उन्होंने पोजीशन काटी है। तो हो सकता है कि कल का दिन भी ये मार्केट इसी जोन के अंदर होल्ड कर दे और ट्यूसडे को क्योंकि फिन nifty के एक्सपायरी तो एक बहुत अच्छा खासा एक्सप्लोसिव मूव दे। तो यहाँ पर ऊपर में हमें क्लियरली दिख रहा है कि डेली resistance है, मंथली support भी है, अच्छे खासे ऑप्शन के लेवल भी है, मैक्स पुट और मैक्स कॉल आई है। और ये क्योंकि एक साइकोलॉजिकल लेवल है, यहाँ पर काफी टाइम मार्केट गुजारने की कोशिश करेगा। एज सुन एज यहाँ से क्लियर कट हमें एक डायरेक्शन मिलेगी, या तो फेक ब्रेकआउट मिले अपसाइड में, मार्केट फ्लैट ओपन होता है या जाता है, वेट करता है, पंद्रह बीस मिनट होल्ड करता है, फिर निकलता है, तो एक अच्छी खासी रैली अपसाइड में मिल सकती है। वैसे नहीं होता अगर गैप अप ही ओपन होता है और एक बेरिश कैंडल के साथ ओपन होता है, अगर गैप अप बेरिश कैंडल के साथ ओपन होता है, क्यों? क्योंकि यहाँ पर देखिए फर्स्ट टाइम टेस्ट आउट हुआ, यहाँ से मार्केट नीचे चला गया, सेकंड टाइम यहाँ पर टेस्ट आउट हुआ, यहाँ से फिर से मार्केट धीरे नीचे चला गया। अक्सर मार्केट अगर थर्ड टाइम उसी लेवल के पास आता है और वहां पर थर्ड टाइम अगर सक्सेसफुल ब्रेकआउट नहीं दे पाता तो फिर एक स्ट्रॉन्ग बेरिश कैंडल पे बहुत ज्यादा बड़े तादाद में सेलिंग होती है, बहुत एग्रेसिव सेलिंग होती है और एक्चुअली लोग थर्ड टाइम बाइंग के लिए सोचते हैं तो वहां पर वो डिसीजन नहीं ले पाते। तो आपका एनालिसिस इतना क्लियर होना चाहिए कि नौ पंद्रह या नौ बीस को आपका बटन दबने के लिए बाई या सेल का क्लियर होना चाहिए। Same ways gap down open होता है तो हमें यहाँ वेट करना होगा, हमें यहाँ रेंज के लिए वेट करना होगा। रेंज जिस साइड में ब्रेकआउट होगी या ब्रेकडाउन होगी डेफिनेटली वहां पर हम ट्रेड ले सकते हैं। एक्सट्रीम गैप डाउन ओपन होगा तो वेट करना होगा, क्योंकि देखिए एक्सट्रीम गैप डाउन में प्रीवियसली रैली हुई थी, तो हो सकता है यहाँ पर फिर से कंसोलिडेशन करके फिर से एक अच्छी खासी रैली हमें अपसाइड में देखने मिल सकती है। ये वीडियो सिर्फ आपके इन्फॉर्मेशनल पर्पस के लिए, कृपया करके अपने रिस्क को मैनेज करके ट्रेड लीजिए। TradeClue के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट और शेयर करना मत भूलिए।